Hello everyone, welcome to my channel CTET and KVS classes. Myself Moushmi. तो आप सब कैसे हो? I hope आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आप लोग की तैयारी भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो हम लोग बिहार शिक्षक भर्ती जो है उसकी तैयारी शुरू कर चुके थे, जिसमें हम लोग भारतीय राष्ट्र आंदोलन जो है उसके टॉपिक को शुरू कर चुके थे। तो भारतीय राष्ट्र आंदोलन में हमें कहाँ से कहाँ तक पढ़ना है इसका डिस्कशन हमने कर लिया है। तो आज हम लोग उग्रवादी चरण को पढ़ेंगे, गरमपंथी दल को पढ़ेंगे। क्लियर है? तो इससे पहले की क्लास में हमने उदारवादी चरण के बारे में पढ़ा था और साथ ही उदारवादी चरण में कौन-कौन से नेता थे और उदारवादी चरण का जो मूल उद्देश्य था वो क्या था और उसके सैद्धांतिक मांगे, आर्थिक मांगे जो है वो क्या-क्या थी, उन सभी चीज़ों के बारे में हमने समझा था। तो जिसने भी उन क्लासेस को नहीं देखी है वो लोग प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उग्रवादी चरण, अब उग्रवादी चरण जो है ना, इसे गरमपंथी दल भी कहा जाता है। गरमपंथी उग्रवादी यानी कि उग्र प्रवृत्ति के, हर चीज़ में अत्यधिक गुस्सा हो जाना या फिर तुरंत आंदोलन के तरफ अपना रुख मोड़ लेना, तो गरमपंथी दल। अब जो उग्रवादी चरण है ये 1905 से लेके 1919 तक का है। क्लियर है? अब 1905 से लेकर के 1919 तक जो घटनाएं हुई है, जो भी उनके नेता थे वो सभी किस में आते हैं? उग्रवादी चरण में आ जाते हैं। तो देखिए उग्रवादी चरण का गठन जो है वो किस तरीके से हुआ है। तो भारत राष्ट्र आंदोलन में उदारवादियों द्वारा किए जा रहे प्रार्थना प्रतिवेदन एवं लंदन यात्रा से जब कुछ ठोस हासिल नहीं हुआ तब भारतीय जनमानस के असंतोष में वृद्धि हुई और भारतीय जनमानस के बढ़ते इस असंतोष गरमपंथी विचारधारा का जन्म दिया। क्या हुआ था जब भारतीय राष्ट्र आंदोलन में उदारवादी चरण, क्लियर है, इससे पहले क्लास में हमने उदारवादी चरण के बारे में पढ़ा है। तो जब उदारवादी चरण में जो नेता थे वो लोग जब प्रार्थना, पहले वो लोग क्या करते थे, सरकार के पास अपनी प्रार्थना प्रतिवेदन द्वारा जो है ना वो लोग पत्र भेजते थे और अपने जो मांगे हैं वो सरकार के पास रखते थे। लेकिन जब उन्होंने देखा कि प्रार्थना पत्र भेजा जा रहा है, प्रतिवेदन किया जा रहा है, लेकिन फिर भी उनकी जो मुख्य जो उनका लक्ष्य है, जो उनकी मांग है वो जब पूरी नहीं हो रही है, तब वो लोग क्या करने लगे, तब वो लोग एक ठोस रूप धारण करने लगे और तभी उन्हें जो है इस सब चीज़ से उन्हें थोड़ा इफ़ेक्ट होने लगा, उन्हें प्रभाव पड़ने लगा, वो असंतोष में उनकी वृद्धि होने लगी। और तभी क्या हुआ, इस बढ़ते हुए जो असंतोष था उसी में उन्होंने गरमपंथी विचारधारा को जन्म दिया, यानी गरमपंथी विचारधारा जो है उन्होंने जन्म लिया। अब क्या करने लगे नेता लोग जो है वो लोग अब सीधे, पहले तो प्रार्थना प्रतिवेदन के द्वारा अपने मांगों को रखते थे, लेकिन जब उन्होंने देखा कि प्रार्थना और प्रतिवेदन से भी उनकी मांगे जो है वो पूरी नहीं हो रही है, तब उन्होंने आंदोलन का रास्ता अपना लिया। जब उनकी मांगे जो है वो पूरी नहीं की जाती थी तो वो लोग आंदोलन पे उतर जाते थे। क्लियर है यहाँ तक? देखिए 19वीं सदी के अंत में उदारवादी राजनीति को आलोचना होने लगी थी। जब 19वीं सदी के अंत में क्या होने लगा था, जो उदारवादी जो राजनीति थी उसकी आलोचना होने लगी थी, क्योंकि ये लोग प्रार्थना करते थे, अपनी प्रतिवेदन भेजते थे सरकार के पास, लेकिन उनकी जो मांगे है वो पूरी नहीं की जाती थी। तो इसी के साथ राजनीति में उग्रवादी चरण का उद्भव हुआ। अब जब पूरी नहीं हो रही है तो क्या अपनाया जाता है? अगर सीधे तरीके से उंगली से घी ना निकले तो कौन सा तरीका अपनाओगे? उंगली को टेढ़ा करके निकालोगे? तो वही चीज़ हुआ। इसी के साथ राजनीति में उग्रवादी चरण जो है उसका उद्भव हो गया, उसकी शुरुआत हो गई। उग्र नेताओं का मानना था कि कांग्रेस की आवेदन निवेदन की नीति से कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है। अब उग्रवादी चरण का शुरुआत हो गया और जो उग्रवादी नेता थे, अब उसमें कौन-कौन नेता थे उग्रवादी चरण में, उसे भी हम लोग पढ़ेंगे। तो जो उग्रवादी नेता थे उन, उन्होंने ये कहने लगे कि कांग्रेस के आवेदन करने से या निवेदन करने की जो नीति है उससे कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है। यानी कि आप आवेदन कर रहे हो, आप निवेदन कर रहे हो, आप अपनी मांगों को रख रहे हो अच्छे तरीके से, यानी उदार तरीके से रख रहे हो, आराम से रख रहे हो, अपने बातों को कह रहे हो, लेकिन आपका जो मांग है वो पूरा नहीं हो रहा है। तब उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको दूसरा रूप धारण करना पड़ेगा। यानी जब आपका मांग पूरा नहीं हो रहा है तो आपको आंदोलन का रास्ता जो है वो अपनाना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए नरमपंथी विधि की तीन पी के रूप में जाना जाता है। जो नरमपंथी विधि यानी कि उदारवादी जो चरण है, नरमपंथी यानी उदारवादी, क्लियर है, उदारवादी, नरमपंथी मतलब होता है उदारवादी। तो नरमपंथी की विधि को थ्री पी के रूप में जाना जाता है। तो अगर पूछता है कि नरमपंथी की विधियों को या फिर उदारवादियों की विधि जो है उसको किस रूप में जाना जाता है, तो किस रूप में जाना जाता है, तो थ्री पी के रूप में जा, जाना जाता है। अब ये थ्री पी क्या है, पी यानी थ्री यानी तीन, पी यानी प्रे, पेटिशन और प्रोटेस्ट, यानी प्रार्थना, याचिका और विरोध। पहले क्या हुआ था नरमपंथी विधि में, उदारवादी चरण में क्या हुआ था, प्रार्थना किया गया, याचिका भेजा गया, उसके बाद कौन सा रूप अपनाया गया, तो उसका विरोध का रूप अपनाया गया, यानी आंदोलन के और जो है रुख मोड़ा गया। अब देखिए उग्रवादी चरण या गरमपंथी विचारधारा क्यों कहा गया है। अब ये जो उग्रवादी चरण है इसको गरमपंथी विचारधारा क्यों कहा गया है। जैसे हमने कल पढ़ा था उदारवादी चरण यानी कि नरमपंथी यानी कि उदार यानी सॉफ्ट दिल के उदार नर्म तरीके से अपनी जो मांगे हैं उसको रखना, लेकिन उग्रवादी यानी आक्रोश, गुस्से में आ जाना, तुरंत जो है आंदोलन का रास्ता अपना लेना, कोई भी अगर मांग पूरी नहीं हो रही है तो तुरंत उसके लिए रिएक्ट कर जाना, तो वो हो जाता है उग्रवादी चरण। तो उग्रवादी नेताओं को उदारवादी नेताओं की तरह शांतिपूर्ण तरीकों, प्रार्थना या याचिका में विश्वास नहीं था। जो उग्रवादी नेता थे उनको उदारवादी नेता की तरह, जैसे उदारवादी नेता क्या करते थे, अपनी प्रार्थना को, याचिका को नम्र तरीके से एकदम विनम्र होकर के वो लोग अपनी बातों को रखते थे, लेकिन उन्हें जो है उग्रवादी जो चरण है उनको ये शांति तरीके से जो प्रार्थना है, याचिका है, उस पर विश्वास नहीं था। उनका मानना था कि अगर हम शांत शांत तरीके से अगर अपनी मांगों को रख रहे हैं तो कभी जो है उसे पूरी नहीं की जाएगी, तो उन पे उनका विश्वास था नहीं। उनका कहना था कि हम अपनी मांगों को शांतिपूर्ण तरीके से रखेंगे, पर अगर सरकार नहीं मानेगी तो हम सक्रिय आंदोलन भी करेंगे। तो अब इन्होंने क्या किया उग्रवादी चरण के नेताओं ने कि हम जो अपनी मांगे हैं, जो भी हमारी मांगे हैं, उनको शांतिपूर्ण तरीके से हम सरकार के पास जो है वो रखेंगे। अगर सरकार नहीं मानती है, उन मांगों को पूरी नहीं करती है, तब हम आंदोलन करेंगे। ये भी सही है। अगर आप लोग भी क्या करते हो, जैसे आप लोग अपनी बातों को रखते हो, अगर सरकार जो है उस चीज़ को नहीं मान रही है तो आप लोग भी क्या करते हो, उसका विरोध करते हो, आंदोलन करते हो, ताकि उस चीज़ को हटाया जाए। क्लियर है। इनके विरोध जताने के तरीके से जैसे जुलूस, हड़ताल, बहिष्कार, विरोध प्रदर्शन पर ये हिंसा पर विश्वास नहीं करते थे। अब इनका जो विरोध है वो तरीका क्या है, तो ये जुलूस निकालना, हड़ताल करना, बहिष्कार, विरोध प्रदर्शन, ये सब जो है इनके विरोध जताने का तरीका है। अब देखिए उग्रवादी जो नेता है वो अधिक शीघ्र परिणाम चाहते हैं। उदारवादी क्या थे, वो विनम्र थे, नर्म स्वभाव के थे। वो लोग अपनी मांगों को जब रखते थे तो वो तुरंत उस चीज़ को पा लेने की अपेक्षा नहीं रखते थे कि तुरंत वो चीज़ मिल जाएगी, वो रिक्वेस्ट करते थे। लेकिन उग्रवादी जो नेता होते थे वो अधिक मतलब शीघ्र जो है वो परिणाम चाहते थे। वो चाहते थे अगर हम अपनी मांगों को रख रहे हैं तो वो मांग जो है सरकार शीघ्र तुरंत ही उसे पूरी कर दे, लेकिन वैसा होता नहीं था। और तब ये लोग क्या करते थे, ये लोग आंदोलन का रास्ता अपना लेते थे। अब देखिए गर्म दल के नेता, अब हमने तो पहले पढ़ा था उदारवादी और नरमपंथी के कौन-कौन से नेता थे। अब यहाँ गर्म दल के नेता यानी कि उग्र दल के नेता, क्लियर है। उग्र दल के जो नेता है वो कौन-कौन से हैं, तो बाल गंगाधर तिलक है, लाला लाजपत राय है, बिपिन चंद्र पाल है, अरविंद घोष है। क्लियर है। ये चार जो है ये गर्म दल के नेता है, यानी उग्रवादी चरण के ये लोग नेता हैं। अब देखिए लाल बाल पाल यानी त्रिगुट के नाम से जाने जाते हैं। क्लियर है। अब अगर आपसे पूछता है कि त्रिगुट से नाम जाने जाने वाले नेता कौन से हैं, तो कौन-कौन से होंगे, लाल यानी कि लाला लाजपत राय, बाल यानी कि बाल गंगाधर तिलक, पाल यानी कि बिपिन चंद्र पाल। ये तीनों जो है ये तीनों त्रिकूट के नाम से जाने जाते हैं। अब सबके बारे में एक एक करके समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए बाल गंगाधर तिलक, ये उग्रवादी दल के नेता है। क्लियर है। ये जो चारों नाम बताया गया है ये चारों उग्रवादी दल के नेता हैं। तो आपको इन सभी का नाम याद रखना है। जैसे आपको उदारवादी चरण के कौन-कौन से नेता हैं उनका नाम याद रखना है, और साथ ही उग्रवादी दल के कौन-कौन से नेता है या गरमपंथी दल के कौन-कौन से नेता है इनका नाम याद रखना है, क्योंकि क्वेश्चन पूछता है। तो सबसे पहले देखिए बाल गंगाधर तिलक। तो बाल गंगाधर तिलक का जन्म 23 जुलाई 1856 में रत्नागिरी यानी महाराष्ट्र में हुआ था। अब जो बाल गंगाधर तिलक थे इनका जन्म कब हुआ था, तो 23 जुलाई 1856 में रत्नागिरी में महाराष्ट्र में हुआ था। क्लियर है। इनका उपनाम क्या था, बाल लोकमान्य तिलक। अब देखिए, इन्होंने दो समाचार पत्रों, मराठी में केसरी और अंग्रेजी में मराठा का शुभारंभ किया था। अब जो बाल गंगाधर तिलक है, इन्होंने दो समाचार पत्रों को लिखा था। कौन सा? मराठी में केसरी लिखा था और अंग्रेजी में मराठा का शुभारंभ किया था। तो क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा? तो उस उग्रवादी नेता का नाम बताइए जिन्होंने दो समाचार पत्र मराठी में केसरी और अंग्रेजी में मराठा का शुभारंभ किया था। तो कौन से होंगे वो उग्रवादी नेता? तो बाल गंगाधर तिलक होंगे। या फिर बाल गंगाधर तिलक द्वारा दो समाचार पत्रों के नाम बताइए जो उनके द्वारा लिखा गया था, उनके द्वारा शुभारंभ किया गया था। तो कौन सा होगा? मराठी में केसरी और अंग्रेजी में मराठा। याद रखना है, ये मराठी बस ध्यान रखिए, मराठी केसरी, मराठी जो है में केसरी, मराठी में केसरी और अंग्रेजी में देखिए ये मराठी जो है इसका ऊपर हटा दीजिए मराठा, अंग्रेजी में मराठा और मराठी में केसरी। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, इन्होंने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गणपति महोत्सव और अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में शिवाजी महोत्सव का आयोजन किया था। तो बाल गंगाधर तिलक जो है उन्होंने क्या किया था? तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गणपति महोत्सव और अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में शिवाजी महोत्सव का आयोजन किया था। इन्होंने the Arctic home of Vedas और गीता रहस्यमय नामक पुस्तकों का लेखन किया था। अब यहाँ देखिए एक क्वेश्चन और बनेगा कि किस उग्रवादी नेता ने होम ऑफ वेदांस या फिर गीता रहस्यमय नामक पुस्तकों का लेखन किया था? तो वो कौन से उग्रवादी नेता थे? तो बाल गंगाधर तिलक थे। क्लियर है? या फिर बाल गंगाधर तिलक द्वारा लिखी गई दो पुस्तकों का नाम बताइए। तो क्या होगा? The Arctic home of Vedas या फिर गीता रहस्य नामक पुस्तक इन्होंने लिखा था। नेक्स्ट है, बाल गंगाधर तिलक ने कहा स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेके रहेंगे। अब ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किस उग्रवादी नेता ने कहा था कि स्वराज जो है वो हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेके रहेंगे। तो किस उग्रवादी नेता ने ये बात कहा था? तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। क्लियर है? अब नेक्स्ट देखिए उग्रवादी नेता तो लाला लाजपत राय। अब लाला लाजपत राय का जन्म 28 जनवरी 1865 ईस्वी को पंजाब में हुआ था। तो लाला लाजपत का जन्म कहाँ हुआ था? तो 28 जनवरी 1865 में पंजाब में हुआ था। इन्हें पंजाब का केसरी या सर ए पंजाब भी कहा जाता है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा कि किस उग्रवादी नेता को पंजाब का केसरी कहा जाता है या फिर किस उग्रवादी नेता को शेर ए पंजाब कहा जाता है? तो क्या होगा? लाला लाजपत राय को पंजाब का केसरी या शेर ए पंजाब कहा जाता है। अब इन्होंने लाहौर से एक साप्ताहिक समाचार पत्र पीपल निकाला था। अब इन्होंने क्या किया था? तो लाहौर से एक साप्ताहिक समाचार पत्र, साप्ताहिक समाचार पत्र जो होता है क्या है नाम? पीपल, ठीक है, वो इन्होंने निकाला था। उन्होंने लाहौर से पंजाबी नामक एक समाचार पत्र जो है वो शुरू किया था। क्लियर यहाँ तक? तो इन्होंने कौन से समाचार पत्र जो है शुरू किए थे? तो पंजाबी नामक एक समाचार पत्र शुरू किया था। कहाँ से शुरू किया था? तो लाहौर से। नेक्स्ट देखिए, इन्होंने निम्नलिखित प्रकाशित पुस्तकें भी लिखी हैं। अब जो लाला लाजपत राय थे, इनके द्वारा बहुत सारी पुस्तकें भी लिखी गई थी। कौन कौन सी पुस्तकें थी? तो unhappy India, the political future of India, England's debates of India, इन सभी के नाम जो है आपको ध्यान रखना है। ये किसके द्वारा लिखा गया था? तो लाला लाजपत राय द्वारा। लाला लाजपत राय कौन है? तो उग्रवादी दल के नेता हैं। सन 1928 में इन्होंने साइमन कमीशन के विरुद्ध एक प्रदर्शन में हिस्सा लिया था। तो क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, किस उग्रवादी नेता ने 1928 के दौरान साइमन कमीशन के विरुद्ध जो है प्रदर्शन में उन्होंने हिस्सा लिया था? तो कौन से उग्रवादी चरण के नेता थे? तो लाला लाजपत राय थे, जिन्होंने अठारह उन्नीस सौ अट्ठाईस में साइमन कमीशन के विरुद्ध जो है प्रदर्शन में भाग लिया था, जिसके दौरान हुए लाठीचार्ज में ये बुरी तरह घायल हो गए थे और अतः 17 नवंबर 1928 को इनकी महान आत्मा ने पार्थिव त्याग दिया। यानी कि इस लाठीचार्ज के दौरान ये जो प्रदर्शन हो रहा था, साइमन कमीशन के विरुद्ध जो प्रदर्शन चल रहा था, इस दौरान क्या हुआ था, लाठीचार्ज हुआ था, क्योंकि ये प्रदर्शन जो है वो भारी तरीके से हो रहा था, तो इसमें लाठीचार्ज हुआ और इसी लाठीचार्ज में जो है लाला लाजपत राय जो है वो घायल हो गए थे और 17 नवंबर 1928 को इन्होंने शरीर को त्याग दिया था, यानी इनका देहांत हो गया था। अब नेक्स्ट देखिए उग्रवादी चरण के नेता को, तो बिपिन चंद्रपाल। अब बिपिन चंद्रपाल का जन्म 7 नवंबर अठारह को हबीबगंज में हुआ था। तो बिपिन चंद्रपाल का जन्म कहाँ हुआ था? तो 7 नवंबर अठारह ईस्वी को हबीबगंज में हुआ था। बिपिन चंद्रपाल पेशों से पत्रकार थे। जो बिपिन चंद्रपाल थे वो क्या थे? तो वो पत्रकार थे और स्वयं और स्वदेशी वस्तुओं के लिए भारतीयों के प्रयासों को एकजुट करने के लिए हमेशा अपनी कलम का सहारा लेते थे। अब ये क्या करते थे बिपिन चंद्रपाल? स्वराज और स्वदेशी वस्तुओं के लिए भारतीयों के प्रयास, जो स्वदेशी वस्तु होती थी उसके लिए जो भारतीयों के प्रयास होती थी उसको एकजुट करने के लिए हमेशा क्या करते थे, अपने कलम का सहारा लेते थे। क्यों कलम का सहारा लेते थे? यानी कि ये पत्रकार थे, यानी ये लिखते थे। क्लियर है? अब पत्रकारी के द्वारा लिख के ये जो है दूसरे तक अपनी जो बातें हैं वो पहुंचाते थे। जो भारतीय है उनकी हर एक चीज़ों को वो दूसरे तक पहुंचाते थे। क्लियर है? तो सबसे बड़ी पत्रकार की ताकत क्या होती है? उसका कलम होता है। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किस उग्रवादी चरण जो है पेशे से पत्रकार थे या फिर कौन से उग्रवादी चरण के नेता थे जो स्वदेशी वस्तुओं के लिए भारतीयों के प्रयास को एकजुट करने के लिए हमेशा अपनी कलम का सहारा लेते थे। तो कौन से वो उग्रवादी नेता थे? तो बिपिन चंद्र पाल थे। अब देखिए ये सारे पॉइंट से आपके बहुत सारे क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं, तो सारे पॉइंट को नोट कर लीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन आपके यहीं से बनने हैं। आप प्रीवियस ईयर के भी बहुत सारे क्वेश्चन उठा के देखिए, आप डी ट्रिपल एस में आप देखिए क्वेश्चन, आपको इसी तरीके से क्वेश्चन मिलेंगे। तो हर एक पॉइंट में आपको क्वेश्चन बने रहा है, तो आप लोग अच्छे से नोट करते जाइएगा।
बिपिन चंद्र पाल ने न्यू इंडिया यानी साप्ताहिक शुरू किया था और एनी बेसेंट ने न्यू इंडिया दैनिक शुरू किया था और भारत के लोगों में देशभक्ति की भावनाएं फैलाना शुरू कर दिया था। अब क्या हुआ था तो बिपिन चंद्र पाल जो थे इन्होंने न्यू इंडिया साप्ताहिक यानी हर सप्ताह सप्ताह, ठीक है, उसे शुरू किया था। और जो एनी बेसेंट थे उन्होंने न्यू इंडिया दैनिक, क्लियर है, यहाँ देखिए न्यू इंडिया दोनों ने शुरू किया था, लेकिन चंद्रपाल जो थे ये साप्ताहिक और जो एनी बेसेंट थे ये दैनिक शुरू किया था और भारत के लोगों में देशभक्ति की भावना फैलाना शुरू कर दिए थे। इनका मेन उद्देश्य यही था कि अपने कलम के द्वारा, अपने कलम के मदद से, वो पत्रकार थे, वो ऐसा लिखे ताकि लोगों में जो है देशभक्ति की भावना जो है वो बढ़ती जाए। क्लियर है। नेक्स्ट उग्रवादी नेता को देखिए, अरविंद घोष। अरविंद घोष श्री अरविंदो का जन्म कोलकाता में 15 अगस्त 1872 में हुआ था। अरविंद घोष का जन्म कहाँ हुआ था? कोलकाता में हुआ था। कब हुआ था? 15 अगस्त 1872 को हुआ था। वे एक योगी, गुरु, कवि, भारतीय दार्शनिक और एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे। अब जो अरविंद घोष थे वो क्या थे? वो एक योगी भी थे, एक गुरु भी थे, एक कवि भी थे और भारतीय दार्शनिक और भारतीय स्वतंत्र सेनानी भी थे। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, वे अनुशीलन समिति के एक सदस्य थे जो ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के लिए क्रांतिकारी हिंसा का समर्थन करते थे। अब वो क्या थे? तो जो अरविंद घोष थे वो अनुशीलन समिति के सदस्य थे जो ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के लिए क्रांतिकारी हिंसा में भी समर्थन करते थे। क्लियर है, ताकि ब्रिटिश शासन जो है वो समाप्त हो सके। अरविंदो का गिरफ्तार कर लिया गया और 1908 में अलीपुर बम कांड में उन पर मुकदमा चलाया गया। अब क्या हुआ था? तो अरविंदो को गिरफ्तार कर लिया गया, ये क्रांतिकारी में हिस्सा ले रहे थे तो उन्हें गिरफ्तार किया गया इसी दौरान, और 1908 में अलीपुर बम कांड में उन पर मुकदमा चलाया गया, अतः उन्हें मुक्त कर दिया गया, जिसके बाद उन्होंने सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया। और जब उसे उससे मुक्त किया गया तब वो क्या किए? वो राजनीति से संन्यास ले लिए, यानी उसे त्याग दिए, छोड़ दिए। आध्यात्मिक पथ को चुनने के लिए पांडिचेरी चले गए। अब उन्होंने ये जो राजनीतिक पक्ष है इसे तो त्याग दिया था और संन्यास के लिए वो क्या करे, आध्यात्मिक पथ चुनने के लिए वो पांडिचेरी चले गए थे। नेक्स्ट है, उन्होंने 1926 में पौंडीचेरी में अरविंदो आश्रम की स्थापना की थी। तो किस उग्रवादी नेता ने पांडिचेरी में अरविंदो आश्रम की स्थापना की थी? तो कौन से होंगे? तो अरविंद घोष होंगे। क्लियर है, कब की थी? अरविंद घोष ने, उग्रवादी चरण के नेता अरविंद घोष ने पांडिचेरी में अरविंदो आश्रम की स्थापना की थी। वो कब की थी? तो कब की थी? तो 1926 में की थी। क्लियर है। उनके कुछ साहित्यिक कार्य थे। अब जो अरविंद घोष है उनके कुछ साहित्यिक कार्य भी थे। कौन कौन से थे? तो the life divines, the synthesis of yoga और सावित्री। तो इनके नाम आपको याद रखना है कि कुछ साहित्यिक कार्य जो है अरविंद घोष के कौन कौन से हैं। The life divine है, द सिंथेसिस ऑफ योग है और सावित्री है।
अब देखिए उग्रवादी चरण के उदय के कारण, क्लियर है, यहाँ तक थे कौन कौन उग्रवादी चरण के नेता थे उनके बारे में हमने समझा, उनके बारे में पूरा समझा, उनसे किस प्रकार से क्वेश्चन बनेंगे वो भी आपको बता दिया गया। अब देखिए उग्रवादी चरण के उदय के कारण, अब उसका उदय का क्या कारण था, जो उग्रवादी चरण था उसके उदय होने का यानी विकसित होने का क्या कारण था, तो राजनीतिक कारण। इसका राजनीतिक कारण क्या था, अंग्रेजी सरकार द्वारा कांग्रेस की मांगों की अपेक्षा करना। जो अंग्रेजी सरकार है उसके द्वारा क्या होता था, कांग्रेस के मांगों की अपेक्षा करना, उम्मीद करना। अंग्रेज सरकार भी भारतीयों के प्रति शोषणाकारी नीति, ठीक है, अंग्रेज सरकार की भारतीयों के प्रति शोषणाकारी नीति थी, ये उसका राजनीतिक कारण था। यानी जो अंग्रेज सरकार थी वो भारतीयों को क्या करती थी, वो एक तरीके से शोषण करती थी, उसकी एक शोषण करने की भी एक नीति होती थी। अब देखिए आर्थिक कारण, तो आर्थिक कारण में क्या था, तो ब्रिटिश सरकार का भारतीय वस्तु पर अत्यधिक कर लगाना। जो ब्रिटिश सरकार होती थी वो क्या करती थी, जो भारतीय वस्तु होती थी, जो भारत में निर्मित होती थी, भारत में बनवाए जाती थी, उस पर क्या करते थे वो लोग अधिक कर लगा देते थे, अधिक टैक्स जो है वो लगा देते थे। पक्षपातपूर्ण नीति, और उसमें पक्षपात करना, ब्रिटिश सरकार क्या करती थी, पक्षपात करती थी। महामारी और अकाल का प्रकोप। अब देखिए सामाजिक कारण, तो भारतीयों के साथ अभद्र व्यवहार। अब सामाजिक कारण क्या था, समाज में जो भारतीय रहते थे उनके साथ क्या होता था, उनके साथ अभद्र व्यवहार किया जाता था, खराब व्यवहार किया जाता था, भेदभाव तरीके से जो है देखा जाता था। अंग्रेजी सरकार का भारतीयों के प्रति भेदभावपूर्ण कानून और साथ ही व्यवहार तो था ही खराब, भेदभाव तो करते ही थे, और साथ ही भेदभावपूर्ण कानून भी होता था। यानी जो कानून होते थे वो दूसरों के लिए कुछ और होते थे और भारतीयों के लिए कुछ और होते थे। पश्चिमी सभ्यता का भारतीयों पर थोपना, अब पश्चिमी सभ्यता को क्या करते थे ये भारतीयों पे थोपना, यानी अगर हम किसी चीज़ की सभ्यता को नहीं मान रहे हैं तो वो क्या करते थे, पश्चिमी सभ्यता को ज़बरदस्ती भारतीयों पे थोपते थे कि आपको भी मानना पड़ेगा इसे। यहाँ तक क्लियर है। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग बंगाल विभाजन जो है उसे पढ़ेंगे। क्लियर है, बंगाल विभाजन के बारे में नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, और साथ ही स्वदेशी आंदोलन, साथ ही स्वदेशी आंदोलन जो है इसे हम लोग कंप्लीट करेंगे। क्लियर। तो कल की क्लास में हम लोग बंगाल विभाजन पढ़ने वाले हैं और स्वदेशी आंदोलन जो है उसे पढ़ने वाले हैं। ये सारे टॉपिक जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपके क्लियर दे दिया गया है, आपको ये पढ़ना ही होगा। क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाएंगे वो भी आपको बताया जा रहा है और साथ ही आप लोग को क्वेश्चन भी करवाया जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.